नमस्कार दोस्तों, मैं ramkailash yadav. दोस्तों, हमारे Lallu panju technical में आप सबका स्वागत है। आज हम बात करने वाला हूँ 12 लीटर दूध देने वाली HF गाय कितने महीने तक दूध देती है, फिर 6 लीटर कितने महीने बाद देने लगती है। ऐसा दोस्तों आप लोग देखने को मिलता होगा कि आप गाय लाते हैं या लाना चाहते हैं तो आपके मन में ये जिज्ञासा जरूर रहती है कि हम जो गाय ला रहे हैं कितने महीने तक दूध देगी पूरा, उसके बाद एक कम कितने महीने बाद धीरे धीरे दूध करने लगती है, फिर छः लीटर यानी आधा दूध पर आ जाती है। तो आज दोस्तों इस पर हम चर्चा करते हैं, जो हमारा पर्सनल अनुभव रहा, अपने अनुभव के हिसाब से आप लोगों को हम बताएंगे। वीडियो को लाइक ज़रूर करें। अगर देखा जाए, अगर आपकी जो भी HF गाय है आप खरीद कर ला दिए हैं, मान लीजिए वो 12 लीटर दूध दे रही है, तब ये कितने महीने तक दूध में टिकी रहेगी। दूध में टिके रहना बहुत जो है मायने रखता है, जिससे कि हम जो गाय खरीद कर लाए हैं उसका हम खर्च निकाल सकें और उससे हम बेनिफिट कमा सकें। अगर देखा जाता है तो HF गाय जो है कई तरह की होती हैं। कुछ ऐसी गाय आपको देखने को मिलेंगी जो बच्चा करने के ढाई से तीन महीने बाद वो हीट पर आ जाते हैं और गाभिन हो जाते हैं। लेकिन कुछ ऐसी HF गाय होती हैं जो दूध देती रहती हैं, आठ महीने, सात आठ महीने हो जाता है, फिर वो हीट में आती हैं। अब हम बात करते हैं जैसे शुरू में ही वो हीट पर आ गई और तीन महीने बाद गाभन हो गई। गाभन होने के बाद आपको देखने को मिलेगा जिस दिन अगर तीन महीने पर गाभिन होती है तो उसका दूध कम हो जाता है, तीन महीने पर ही कम होगा कुछ दिन के लिए, क्योंकि उस समय जो है आप राशन कम देंगे, चारा भी थोड़ा कम देंगे, क्योंकि ऐसा माना जाता है अगर हम ज़्यादा राशन चारा खिला देते हैं तो वो रुकेगी नहीं, यानी गर्भ नहीं ठहरेगा। इसके लिए हम राशन और चारा थोड़ा कम कर देते हैं, तो हीट पर भी रहती है, राशन चारा भी कम हो जाता है, इसके कारण थोड़ा दूध कम रहता है। फिर जब तीन महीने, साढ़े तीन से चार महीना हो जाता है, फिर वो फिर उसी दूध पर आ जाती है, यानी बारह लीटर देने लगते हैं। फिर ये आपको लगभग बच्चा करने से आठ महीने तक या नौ महीने तक आप जो है भरपूर दूध निकाल पाते हैं, यानी बारह लीटर देती रहती हैं। जब ये आपका दूध निकालते निकालते आठ महीना पूरा होता है या नौवां लग जाता है दूध निकालने का, यानी बच्चा किए हुए आठवां से नौ महीना लग जाता है, तब जो है वो दूध धीरे धीरे कम करने लगती हैं और कम करते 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 फिर आठवां महीना, नौवां महीना के बाद दसवां, ग्यारहवां, दसवां ग्यारहवां के अंदर अंदर वो आधा पर आ जाती हैं। फिर उसके बाद जो है छः लीटर पर आती हैं, उसके बाद चार लीटर, तीन लीटर पैसा देने लगती हैं। फिर जब ढाई से दो से ढाई महीने रह जाता है बच्चा करने का दूसरी बार, तब जो है हम दूध निकालना बंद कर देते हैं। अगर बात किया जाए आठवें महीने पर हीट में आती हैं तो भी यही रहता है स्थिति कि मान लो बच्चा की आठ महीना हो गया, फिर वो हीट पर आती है, तब मान लीजिए आप उससे दूध जो भरपूर दूध मिलता रहेगा, अगर आप राशन चारा कंप्लीट दिए रहे हैं, तब जो है वो आठवां महीने से नौ महीने, यानी वही प्रक्रिया इसमें भी रहेगी, थोड़ा महीने डेढ़ महीने का फ़र्क रहेगा, नहीं तो इसी प्रकार जो है उसका दूध घट जाएगा।
और अगर आप HF गाय लेना चाहते हैं तो ऐसा माना जाता है कि HF गाय जो है दूध में जो है टिकी रहते हैं, यानी लंबे समय तक दूध देती हैं। काफ़ी दूध डेयरी वाले, फार्म वाले HF गाय को ही पसंद करते हैं। दोस्तों, मैं उम्मीद है कि आप लोग समझ में आ गया होगा। वीडियो को लाइक, शेयर, कमेंट ज़रूर करें।